तो कुंभ लगन वाले जातकों को लेकर हमारी चर्चा निरंतर चल रही है और हम बृहस्पति की महादशा के बारे में चर्चा कर रहे हैं। बृहस्पति की महादशा आपके लिए कैसी रहेगी जब आपके कुंभ लगन के चार्ट में बृहस्पति फोर्थ हाउस में स्थित होंगे, इसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। देखिए, यहाँ वृषभ राशि में आपके बृहस्पति स्थित हैं। अगर आप अपने चार्ट को देखेंगे तो तो वृषभ राशि जो है अब वो शुक्र की राशि है, इसलिए आपके लिए शुक्र की जो प्लेसमेंट है वो भी काफ़ी ज़्यादा अहम बन जाएगी। आपके चार्ट में बृहस्पति धन वाले दोनों ही भावों को रिप्रेजेंट करते हैं, जहां वो ग्यारहवें भाव और दूसरे भाव के स्वामी हैं। और यहाँ बृहस्पति आपके सुख स्थान में जब बैठेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आपके सुख में वो वृद्धि करेंगे। भले ही ज़रूरी नहीं है कि आप कोई बहुत ज़्यादा भोग विलास की तरफ जाएंगे या ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा ऐशो आराम की तरफ भागेंगे, लेकिन एक बहुत अच्छी स्थिति आपकी रहेगी। आपका जो डोमेस्टिक जीवन है या जो आपकी धन या संपत्ति से संबंधित स्थिति है। यहाँ बृहस्पति क्योंकि ज्ञान के कारक हैं, ज्ञान के कारक होने की वजह से आप अपनी धन संपत्ति को मैनेज बहुत अच्छे से कर सकेंगे। आपको कौन सा निर्णय कब लेना है, करियर को लेकर, अपनी धन संपत्ति को लेकर, परिवार को लेकर, सारी की सारी जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनको आप आसानी से पूरा कर सकेंगे। तो यहाँ बृहस्पति आपको मैक्सिमम सपोर्ट करेंगे। अब बृहस्पति क्योंकि दूसरे भाव के स्वामी हैं और दूसरे भाव के स्वामी होकर जब भी इस प्रकार की स्थिति में फोर्थ हाउस में आते हैं तो यहाँ पर बृहस्पति आपको आपके परिवार से भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट दिला सकते हैं। इसके अलावा आप परिवार में अपनी तरफ से बहुत बड़ी भूमिका निभाएंगे धन संपत्ति को लेकर या अर्निंग्स को लेकर भी। ऐसा बृहस्पति आपको पर्याप्त नेम फेम देगा और कैरियर में भी अच्छी स्टेबिलिटी देगा। इसके साथ साथ सबसे बड़ा असर पड़ेगा आपका जो डोमेस्टिक लाइफ का जो बैलेंस है और जो आपका जो भी आप प्रोफेशनली काम कर रहे हैं तो आप प्रोफेशनली और अपने डोमेस्टिक लाइफ को कैसे अच्छे से मैनेज कर सकेंगे, कैसे अपने रूटीन में और अपने घर के कामों में एक अच्छा बैलेंस ला सकेंगे। यहाँ बृहस्पति क्योंकि ज्ञान के कारक हैं और बृहस्पति की महादशा में मुख्य रूप से आपको अपनी एबिलिटी, अपने ज्ञान, अपनी बुद्धिमत्ता या अपने विवेकशीलता पे ही ज़्यादातर फोकस करना रहेगा। तो अब बृहस्पति यहाँ जितनी अच्छी स्थिति में होंगे आपके चार्ट में, उतना ही ज़्यादा आपको भौतिक सुख मिलेंगे और आसानी से आप काम कर पाएंगे, आप धनार्जन अच्छे से कर पाएंगे। लेकिन वही बात है, बहुत ही सिंपल तरीके से बृहस्पति यहाँ दिखाते हैं, तो आपको बृहस्पति यहाँ स्थित होते हुए एक सामान्य जीवन जीना ही ज़्यादा पसंद रहेगा, भले आपका शुक्र कितना भी ज़्यादा मजबूत स्थिति में हो। अब बृहस्पति हैं वो यहाँ से आपको काफ़ी ज़्यादा ट्रेवल भी दे सकते हैं, देश विदेश की यात्राएं दे सकते हैं, विदेश में सेटल कर सकते हैं और आपको घर बनाने के लिए या अपना कोई भी धन से संबंधित इम्पोर्टेंट काम करने के लिए कभी-कभी लोन वगैरह तक भी लेना पड़ सकता है। लेकिन यहाँ पर आप जो भी काम करेंगे काफ़ी वाइजली करेंगे और विवेकशीलता का पूरा पूरा उपयोग करेंगे और जो भी आपके निर्णय होंगे करियर को लेकर, डोमेस्टिक लाइफ को लेकर या अपनी संतान को लेकर, अपने जीवन साथी को लेकर बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे।
अब बृहस्पति की जो महादशा है वो एक बहुत ही डिफरेंट महादशा है। जैसे कि आप बृहस्पति की महादशा से पहले Rahu की महादशा के अंडर में होते हैं, तो इन दोनों दशाओं को अगर एक बार के लिए हम ये देखें कि थोड़ा सा अगर कंपैरिजन कर लें तो बृहस्पति की जो महादशा है वो मुख्य तौर पर आपको ज्ञान आधारित महादशा देखने को मिलेगी और जो आपको Rahu की दशा है वो मुख्य रूप से ऑब्सेशन पर आधारित है ज़्यादातर, या इल्यूजन, या फिर हम हमारी जो एक्सपेक्टेशन है वो हमारी कितनी है। बृहस्पति एक ड्यूअल प्लैनेट है और ड्यूअल होने की वजह से ऐसे जातकों के पास एक घर की तुलना में दो दो घर होना या दो दो गाड़ी होना ये संभावित है। लेकिन Rahu की महादशा और जब आप Rahu की महादशा के बाद से बृहस्पति की महादशा में जब एंटर करते हैं तो Rahu की जो महादशा अठारह वर्ष आपके जीवन के कवर करती है और ये महादशा जो बृहस्पति की है वो सोलह वर्ष आपके जीवन के कवर करती है। तो लगभग 34 इयर्स का जो आपका एक बहुत बड़ा पीरियड है आपकी लाइफ का, वो इन दोनों ही दशाओं के अंतर्गत आपका बीत जाता है। इसलिए ये दोनों ही महादशाएं आपके लिए बहुत बड़ा रोल प्ले करेंगी। और जब हम बृहस्पति की फोर्थ हाउस की महादशा के बारे में बात करते हैं तो ऐसा बृहस्पति मैक्सिमम ये पॉसिबिलिटी है कि आपके जीवन में ज़्यादा से ज़्यादा जो आपका सुख शांति है या आपके लाइफ में जितना अच्छे से बैलेंस आ सकता है डोमेस्टिक और अन्य मामलों में, उतना ही ज़्यादा यहाँ पर बृहस्पति आपको सपोर्ट करें। बट यहाँ पे अगर हम बात करें Rahu महादशा और बृहस्पति की महादशाओं की तुलनात्मक रूप से, तो आपको वो सारी की सारी एक्सपेक्टेशंस इस दशा से नहीं रखनी जो आप Rahu दशा में रख रहे हैं। और Rahu महादशा बहुत ही डिफरेंट महादशा है, तो जो आपकी मेंटलिटी Rahu दशा में रहती है वो आपको यहाँ नहीं रखनी। बृहस्पति आपको काफ़ी ज़्यादा ईमानदार बनाते हैं, इसलिए यहाँ आपको एक प्रॉब्लम और भी आती है कि आप दूसरों के प्रति ज़्यादा डेडिकेटेड होते हैं। जैसे यहाँ अगर बृहस्पति स्थित है तो आप अपने बॉस के लिए ज़्यादा फेवरेबल होंगे या बॉस के लिए बहुत लकी होंगे, अपने कलीग्स के लिए बहुत लकी होंगे, लेकिन खुद के लिए शायद कभी-कभी अपनी एबिलिटी उतना अच्छे से यूज़ नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ बृहस्पति है वो वक्री नहीं होने चाहिए। अगर यहाँ बृहस्पति वक्री हो जाते हैं तो आप अपने ज्ञान और अपनी क्षमताओं का थोड़ा घमंड भी करेंगे या अभिमान भी दिखाएंगे और फिर आपकी जो क्षमताएँ हैं उतने अच्छे से आपके खुद के काम आते नहीं हैं। तो यहाँ पे थोड़ी बहुत फिर कमी हमें अवश्य ही देखने को मिल जाती है कहीं ना कहीं जो आपके डिसीजंस होते हैं और आपका जो ज्ञान या आपकी विवेकशीलता होती है उसमें। अब यहाँ Rahu की महादशा, क्योंकि आप 18 वर्ष भोग कर आए हुए होते हैं और जैसे आपकी बृहस्पति की महादशा आती है तो बृहस्पति की महादशा एकदम डिफरेंट महादशा रहती है, जहाँ पर आपको आपके ज्ञान, आपकी खुद की क्षमताओं का एहसास होता है वास्तव में कि आप वास्तव में क्या हैं और आपकी रियलिटी क्या है ज्ञान को लेकर या धर्म वगैरह को लेकर, धन वगैरह को लेकर। और आप जितना अच्छे से बृहस्पति की महादशा को अंडरस्टैंड कर लेते हैं, समझ लेते हैं, जितना अच्छे से आप खुद को समझ लेते हैं या खुद की क्षमताओं को समझ लेते हैं, उतना ही ज़्यादा फ़ायदा उठा पाएंगे। लेकिन अगर आप Rahu की महादशा की तरह अगर बृहस्पति की दशा में मेंटलिटी रखेंगे तो आप हमेशा परेशान रहेंगे और हमेशा ही बृहस्पति को ब्लेम करते रहेंगे।
यहाँ बृहस्पति ग्यारहवें भाव के स्वामी, ग्यारहवें भाव के स्वामी होने की वजह से इस बात की बहुत प्रबल संभावना है कि आपके धनार्जन में या आपकी इनकम में बृहस्पति बहुत बड़ा रोल प्ले करेंगे। यहाँ बृहस्पति आ रहे हैं तो आपके लिए पैसा कमाना या कोई भी बिजनेस अगर करेंगे, कोई भी काम करेंगे तो धनार्जन करना या धन धन कमाना थोड़ा आसान रहेगा। बृहस्पति ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं तो पर्याप्त रूप से आपको नेम फेम भी देंगे, एक अच्छी जो क्वालिटी लाइफ है वो भी आपको यहाँ मिलेगी। बृहस्पति दूसरे भाव के स्वामी हैं तो आप अगर किसी भी प्रकार का ऐसा काम कर रहे हैं जहाँ पर आप अपनी वाणी को यूज़ कर रहे हैं, अपनी बुद्धिमत्ता को भी यूज़ कर रहे हैं या अपनी जो भी क्वालिटी है आपके अंदर उनको यूज़ कर रहे हैं तो बेहतरीन तरीके से इस दशा का फ़ायदा उठा पाएंगे। अब फिर सबसे बड़ा रोल ये भी है कि बृहस्पति के साथ कौन-कौन से ग्रह यहाँ पर आपके फोर्थ हाउस में बैठे हैं साथ में युति करके, उन ग्रहों का भी आपको रोल देखना चाहिए। जैसे अगर यहाँ शुक्र हो तो आपके भौतिक सुख में वृद्धि होगी, अगर यहाँ मंगल या सूर्य जैसे ग्रह हों तो आपके कहीं ना कहीं परिवार में थोड़े बहुत लड़ाई झगड़े होना या थोड़े बहुत घर वालों से, परिवार वालों से असंतुष्टि प्रकट करेंगे आप। और ऐसे में लेकिन बृहस्पति के जो रिजल्ट हैं थोड़े फास्ट ज़रूर रहेंगे सूर्य और मंगल के साथ होने की वजह से। चंद्रमा जैसा ग्रह अगर यहाँ बृहस्पति से संबंध बनाता है तब आपको मैक्सिमम यहाँ पर जो मानसिक सुख शांति है उसके मिलने की संभावना है। लेकिन आपको ये भी देखना पड़ेगा युति के साथ साथ बृहस्पति पर कौन-कौन से अन्य ग्रह हैं आपके चार्ट में जो दृष्टि डाल रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए जो भी ग्रह युति करके बृहस्पति के साथ बैठे हुए होंगे, चाहे वो कोई भी ग्रह होगा, तो उसका प्रभाव बृहस्पति पर ज़्यादा पड़ेगा। और अगर बृहस्पति वक्री स्थिति में है फिर तो हो सकता है कि वो जो दूसरा प्लेनेट बृहस्पति के साथ बैठा है वो अपना ज़्यादा इम्पैक्ट डाल पाएगा यहाँ पर। बृहस्पति किसी भी ग्रह के साथ बैठे होने पर बृहस्पति कितना ज़्यादा क्लोज है उस ग्रह के, ये भी देखना पड़ेगा। अगर यहाँ बृहस्पति के मित्र ग्रह ही उनके साथ बैठे हैं तो आपके लिए फिर भी बहुत अच्छा है, लेकिन अगर बृहस्पति का कोई भी शत्रु ग्रह या कोई ऐसा ग्रह जो बिल्कुल ही बृहस्पति से अपोजिट स्थिति रखता है तो आपको काफ़ी डिफ़िकल्टी आएगी। शनि के यहाँ होने की वजह से भी आपको थोड़ी बाध्यताएं आएंगी और थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो फिर आप अपने परिवार से, अपने भौतिक सुखों से या करियर से बहुत ज़्यादा असंतुष्टि भी प्रकट कर सकते हैं। बृहस्पति की जो महादशा है 16 वर्ष की दशा होगी। 16 वर्ष की दशा के दौरान ज़्यादातर केस में शुरुआत में आपको थोड़ी सी स्लो ये देखने को मिलेगी, लेकिन अगर मंगल का संबंध है यहाँ पर, चंद्रमा का भी अगर संबंध है या, या सूर्य का संबंध है, बुध का संबंध है, तो आप फिर भी अच्छी लाइफ जी पाएंगे और आपके काम काफ़ी अच्छे से बन पाएंगे। यहाँ बृहस्पति आपको बहुत ही ज़्यादा वाइज बनाते हैं, यानी बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान बनाते हैं। तो आपके लिए एजुकेशन ग्रहण करना, आपके लिए किसी भी प्रकार का कोई भी क्रिएटिव वर्क करना और एजुकेशनल टाइप या एडवाइजरी से रिलेटेड काम करना, फाइनेंस से रिलेटेड काम करना बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा।
बृहस्पति की इस स्थिति की वजह से अब बृहस्पति पर जिन जिन ग्रहों की दृष्टियां पड़ रही हैं को उनको भी देखना पड़ेगा और युति वाले ग्रहों को तो आपको देखना पड़ेगा ही। अब सबसे बड़ा रोल फिर ये आ जाता है कि बृहस्पति आपके कौन-कौन से भावों को यहाँ से प्रभावित कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ से बृहस्पति अगर हम देखें तो आपके एट्थ हाउस पे वो दृष्टि डालेंगे। एट्थ हाउस पे दृष्टि डालने की वजह से ऐसा बृहस्पति यहाँ भी आपको फ़ायदा करेगा। एक तो आपको गुड ज्ञान देगा, आपको रिसर्च की एबिलिटी देगा, आपको सोचने समझने की या ज्ञान ग्रहण करने की अच्छी क्षमता देगा, जिससे आप इस दशा का फ़ायदा अच्छे से उठा पाएँ। बृहस्पति की दृष्टि जो आठवें भाव पे पड़ रही है, आपको आपके लिए कौन-कौन से ऐसे साधन हो सकते हैं जो कि आपको रेगुलर इनकम दे सकते हैं, भले ही आपने कोई इन्वेस्टमेंट करी हो चाहे कोई ऐसा काम करा हो। तो बृहस्पति की यहाँ जो दृष्टि पड़ रही है उसकी वजह से कहीं ना कहीं गेन होने में आपको फ़ायदा रहेगा, यानी आपको गेन रेगुलर होते रहेंगे और आप भी अच्छे से समझ पाएंगे कि वास्तव में आपकी कौन सी ऐसी एबिलिटी है या कौन सी ऐसी आपकी क्षमता है जो आपके लिए रेगुलर धन अर्जन करके आपको दे सकती है। ऐसा बृहस्पति मोस्टली अगर लेट एज में अगर दशा आती है तो बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देता है। बृहस्पति की यहाँ दृष्टि का पड़ना आपका ससुराल पक्ष और आपके माता-पिता आपके लिए सपोर्टिव रहेंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप उनका सपोर्ट प्राप्त करेंगे ही करेंगे, क्योंकि आप इतने ज़्यादा सक्षम होंगे बृहस्पति के यहाँ होते हुए कि आप लगभग अपने सारे के सारे जो काम हैं खुद कर लेंगे, या अपना जो ज़मीन जायदाद का काम है या कोई भी ऐसा अन्य काम है जो भौतिक सुखों से रिलेटेड है वो आप खुद अपनी मेहनत से प्राप्त कर लेंगे। तो यहाँ पे आप कुछ ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस भी नहीं रखेंगे, पर फिर भी आपको सपोर्ट अगर देखा जाए तो अच्छा ही मिलेगा। अब अगर यहाँ पे कोई क्रूर ग्रह बैठा हो तो बात डिफरेंट हो सकती है। बृहस्पति यहाँ लेकिन आपको एजुकेशन में, आपको किसी भी विषय की डीप स्टडी में, रिसर्च वगैरह में, अकल्ट वगैरह में काफ़ी फ़ायदा करेंगे और आपको अपने मन को जानने, खुद के जो आपके व्यक्तित्व में जो गुण हैं या जो अवगुण हैं उनको पहचानने में मदद करेगा। और किसी भी विषय को आप बहुत ही ज़्यादा डीपली एनालाइज कर पाएंगे, किसी भी विषय में बहुत ही डीपली आपका मन जो है घुस पाएगा। बृहस्पति की दृष्टि यहाँ से फिर टेंथ हाउस पे रहती है। टेंथ हाउस पे जो दृष्टि है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट दृष्टि है आप लोगों के लिए। यहाँ जब भी बृहस्पति दृष्टि डाल रहे हैं तो कैरियर निर्धारण के लिए ये महादशा बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी और इनकी दृष्टि पड़ने की वजह से आपको नेम फेम बहुत अच्छा मिलने की संभावना है। लेकिन यहाँ भी एक प्रॉब्लम है कि आप थोड़ा स्वतंत्र रहना ज़्यादा पसंद करेंगे इस दशा के दौरान, और हो सकता है कि आपके बॉस या आपके कलीग्स कोई ना कोई आपको समस्या डाले या आपके कोई षड्यंत्र करे पीठ पीछे से, तो ऐसा हो सकता है। लेकिन यहाँ आप बहुत ज़्यादा ईमानदार व्यक्ति होंगे अपने काम के प्रति और बहुत ज़्यादा समझदार होंगे, बहुत विवेकशील होंगे, पर कभी-कभी आपके जो बॉस हैं वो आपका फ़ायदा उठाएंगे, आपको एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी देंगे और आपसे ज़्यादा काम करवाएंगे। और आपको जो भी इनकम प्राप्त हो रही है या जो आपको पैसा मिल रहा है काम करने के बदले, हो सकता है वो पैसा अगर कम भी हो तो भी आप उसमें अच्छे से संतुष्ट रहेंगे और काम चला लेंगे। बृहस्पति की यहाँ दृष्टि का पड़ना आपकी एबिलिटी की वजह से, ज्ञान की वजह से या आपकी बुद्धि की वजह से, आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की वजह से या आपकी क्षमताओं की वजह से आपको काफ़ी फेम भी देगा।
लेकिन यहाँ देखिए वृश्चिक राशि है, वृश्चिक राशि है तो आप लगभग हर काम को काफ़ी तेज़ी से करने के लिए देखेंगे। और यहाँ बृहस्पति के जो रिजल्ट हैं टेंथ हाउस से रिलेटेड वो थोड़े से फास्ट हो जाते हैं। फिर इसके बाद इनकी दृष्टि पड़ेगी आपके बारहवें भाव पे। बारहवें भाव पे जो दृष्टि पड़ रही है ये थोड़ा सा आपको परेशान करेगी। अगर किसी भी स्त्री का चार्ट है तो उसके लिए कहीं ना कहीं उसके जो हस्बैंड है वो थोड़े से खर्चीले ज़्यादा हो सकते हैं या वो परिवार के ऊपर ज़्यादा पैसा खर्च करेंगे, ऐसा हो सकता है। तो यहाँ फिर पैसे की थोड़ी बहुत तंगी रह सकती है या थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती हैं कि आपने अपना जो पैसा है वो वाइजली स्पेंड नहीं किया है। बृहस्पति का यहाँ जो दृष्टि पड़ेगा, अब इनका नीच का घर है यहाँ पे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि यहाँ बृहस्पति आपको नकारात्मक परिणाम ही देंगे, क्योंकि बृहस्पति केंद्र में बैठे हैं और वो ग्यारहवें और दूसरे घर के स्वामी हैं। तो यहाँ वो खर्चों को बढ़ा सकते हैं, परिवार के सदस्यों की हेल्थ को लेकर कुछ प्रॉब्लम्स कर सकते हैं, या फिर आपके परिवार के सदस्यों की आपको एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी दे सकते हैं जो परिवार में आपके वृद्ध लोग हैं उनके लिए। फिर सबसे बड़ा रोल आ जाएगा आपकी एज का, कि आपको कौन सी एज में ये महादशा आ रही है। जैसे मान लो ये महादशा लगभग आपको 16 से 17 साल के आयु तक अगर आ रही है तो ये महादशा आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी लर्निंग्स देगी, आपको किसी भी विषय को पढ़ने, सीखने, समझने के लिए आसानी रहेगी। परिवार का भी आपको भरपूर सहयोग मिलेगा, स्पेशली अपनी माता जी से आप, आप बहुत कुछ सीखेंगे और परिवार का बहुत बड़ा रोल रहेगा आपकी एजुकेशन में या आपको जो कंफर्ट प्रदान किया गया है, आपको जैसा घर में माहौल मिला है उसको लेकर। लेकिन छोटी आयु से ही ऐसा बृहस्पति आपको काफ़ी समझदार और विवेकशील बनाता है और जीवन में काफ़ी स्टेबिलिटी देगा आपको आने वाले समय में। लेकिन यहाँ आपकी जो एक मेंटलिटी बनती है जीवन को लेकर, जो कि बहुत ज़्यादा सकारात्मक होती है, ये स्थिति आपके जीवन में आपको हमेशा ही प्रभावित करती रहेगी। ऐसा बृहस्पति आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट विषयों का नॉलेज देगा और बहुत सारी अच्छी अंडरस्टैंडिंग्स देगा किसी भी पर्टिकुलर मामले में। तो फिर बाद में आगे चलकर आपके लिए कोई भी कैरियर से रिलेटेड डिसीजन लेना या अन्य काम करना काफ़ी आसान होता चला जाएगा। तो छोटी एज में ज़्यादातर ऐसा बृहस्पति को आप ज्ञान या आपकी जो क्षमताएं हैं उनको विकसित करने के लिए देख सकते हैं। बृहस्पति की महादशा किसी को 25 की एज से लेकर अगर 35 की एज तक अगर आती है तो ये कैरियर के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी और आपको कैरियर में सही डिसीजन लेने के लिए प्रेरित करेगी। आप अपनी क्षमताओं की वजह से अपने कैरियर में चमकेंगे या नेम फेम प्राप्त करेंगे। यहाँ पर आप कैरियर से रिलेटेड ज़्यादातर जो है मल्टीपल ऑप्शंस देख पाएंगे। आपके पास काफ़ी सारी ऐसी क्षमताएं होंगी जिनमें आप अपना कैरियर चुन सकते हैं और काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ बृहस्पति जब मिड एज में आते हैं तो अब आप अपने कैरियर के लिए किसी भी प्रकार का अगर रिस्क भी लेना चाहें तो वो भी ले सकते हैं और परिवार का भी आपको पूर्ण रूप से साथ रहेगा। फिर बात करते हैं बृहस्पति की महादशा किसी को लेट एज में आती है, जैसे कि मान लो किसी जातक को यह महादशा लगभग 50 की एज में आती है या 55 की एज में आती है या इवन 45 के बाद कभी भी अगर आती है तो ये महादशा आपको ट्रेवल देगी, घर से दूर की यात्राएं काफ़ी ज़्यादा करवाएगी, काफ़ी स्पिरिचुअल बनाएगी, लेकिन भौतिक सुख साधन भी उतने ही ज़्यादा देगी, लेकिन आपको भौतिक सुख साधनों की तरफ थोड़ा रुझान कम रहेगा। परिवार का आप साथ चाहेंगे, परिवार का सपोर्ट भी पूर्ण रूप से करेंगे, लेकिन आपकी हेल्थ को लेकर थोड़ा सा आपको कॉन्शियस रहना पड़ेगा। स्पेशली आपका डाइजेशन सिस्टम ख़राब ना हो, आप हेल्दी खाना खा रहे हैं या नहीं खा रहे हैं, आप कितना ज़्यादा अपने आप को एक्टिव रख पा रहे हैं बॉडी से और माइंड से, दोनों से ही। बट देखिए ये महादशा आपको किसी भी एज में आए, क्योंकि मुख्य रूप से ये एक ज्ञान आधारित महादशा है, इसलिए आपको हमेशा जीवन में यहाँ बृहस्पति कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए प्रेरित करते ही रहेंगे। तो ये कुछ परिणाम रहेंगे आपके लिए फोर्थ हाउस के बृहस्पति की महादशा के।